दिल्ली की पूर मुख्य मंत्री शीला दिक्षित के निधन के बाद दिल्ली वालों को बड़ा जटका लगा है क्योंकि दिल्ली की तरक की शीला दिक्षित की ही देन है दिल्ली वासी आज उन्हें उनके काम को लेकर याद कर रहे हैं तो आईए आपको बताते हैं दिवंगत शीला दिक्षित के वो पांच फैसले जिनोंने बदल डाली थी दिल्ली की दूर दर्शा दिल्ली में बिजली नीजी करण का फैसला एक समय था जब दिल्ली में आई दिन बिजली की खूप कटौती हुआ करती थी दिल्ली वासी इससे बहुत परिशान थे बिजली की कटौती से परदेश में तब हर वर्क के लोगों के सामने मुश्किले थी जिसके बाद शीला ने बिजली नीजी करण का फैसला लिया और लोगों को इस परिशानी से निजात दिल्वाई सडको और फ्लाई ओवर का निर्माण दिली में शीला सडकों और फ्लाई ओवर का निर्माण करा कर देश के बुन्यादी धाचे में एक क्रांती लाने में सफल रखी मिट्टी के तेल के इस्तिमाल पर रोक उस समय दिली में केरोसीन का इस्तिमाल धडलने से होता था लोग केरोसीन को दीप, स्टोफ, उध्योग धंदो, कार खाने और ट्रेक्टरों में इस्तिमाल करते थे ये शीला दिख्षित के फैसले का ही फल था कि साल 2012-13 में राजधानी को देश का पहला केरोसीन मुग्ध शेहर बनाने का गौरव हासल हुआ प्रदूशन कम करने के लिए शीला दिख्षित ने ये खास कदम उठाया जिसकी आज भीज सरहाना होती है दिली नगर निगम को तीन हिस्सों में बाटा गया इस विभाजन के पीछे उनकी ये सोच रही थी कि दिल्ली वासियों को जादा से जादा सुविधाय मिल सके दिल्ली वालों को MCD के द्वारा किये जाने वाले कामों का ठीक से फायदा मिल सके नवोधे टाइम्स के लिए करुनठाकुर दिल्ली